अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आपके जो काफ़ी ज़्यादा डाउट्स हैं रिगार्डिंग जो CBT 2024 हो रहा है for DAV schools according to new rule of DAV CMC। जितने भी एडहॉक बेसिस पर, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर टीचर्स हैं इन DAV स्कूल्स, अगर उन्होंने आगे कंटिन्यू करना है then ही और शी उनको क्वालिफाई करना पड़ेगा CBT, computer based test. अगर कोई परमानेंट बेसिस पर जॉब कर रहा है, अगर उसको प्रमोट होना है तो उसके लिए भी उनको सबसे पहले अपना CBT ही क्वालिफाई करना पड़ेगा, देन उसके बाद ही उनको प्रमोशन मिलेगी। तो CBT आपका क्या रहेगा, उसमें सिलेबस क्या रहेगा, specially for pre primary and जो उसमें एनटीटी पोस्ट के लिए, ये काफ़ी ज़्यादा बच्चों को डाउट्स है। ये मैं सारा प्रोसेस आपको विद दी हेल्प ऑफ एक पूरा ट्यूटोरियल प्रोवाइड करूँगा, जिसमें पेपर वन में क्या होगा, पेपर टू में क्या होगा, कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे जनरल इंग्लिश में और एप्टीट्यूड में कैसे क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद आपका टीजीटी के लिए क्या सिलेबस रहेगा, पीआरटी और पीजीटी के लिए क्या रहेगा, specially for ministerial post. Ministerial post के लिए काफ़ी ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज्ड हैं बिकॉज जो भी डीएमसी, DAV CMC है इसके द्वारा कोई भी ऑफिशियल सिलेबस आउट नहीं किया गया है कि बच्चों ने ये प्रेपरेशन करनी है, इसके अकॉर्डिंग ही उनका एग्ज़ाम होगा। बिकॉज कोई भी आपका एग्ज़ाम निकलता है उसमें सिलेबस तो कॉमन सी बात है, कंपलसरी होता है, उसके अकॉर्डिंग ही बच्चे प्रिपेयर करते हैं। यहाँ तक कि अब अगर आप क्लास में भी टीच करते हैं तो सबसे पहले आपके पास सिलेबस होता है और कितने चैप्टर्स आपने कराने हैं उसमें पूरा क्राइटेरिया होता है। तो सिलेबस वगैरह फिलहाल कोई नहीं आउट किया गया, ना ही सैलरी आउट की गई है, जबकि मेरे अकॉर्डिंग सिलेबस के बारे में बताना चाहिए था सो डेट कैंडिडेट्स उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर कर सकें। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो भी आपके पूरे डाउट्स रहेंगे वो मैं सारे वीडियो में क्लैरिफाई करने का कोशिश करूंगा। सो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, फ्यूचर अपडेट्स के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ही वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए देखते हैं CBT computer based test 2024। तो सबसे पहले इसमें देखिए आपका कैरियर ग्राफ बनेगा। कैरियर ग्राफ क्या है, इसमें आपकी स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट्स होंगी, आपने कौन कौन सी क्वालिफिकेशन की है, उसमें आपकी कौन सी डिवीज़न आई है, कौन सी यूनिवर्सिटी से पास की है, उसके बाद आ, आपका सी टेट है, पी टेट है, एस टेट है, जो भी आपका स्टेट टेट रहेगा वो आपने पास किया या सी टेट पास किया है, ये सारा जो प्रोसेस रहेगा उसको बोलते हैं करियर ग्राफ। ये प्रोसेस करने के बाद जब आप CBT क्वालिफाई कर लेंगे उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, डेमो होगा।
उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। ये तो थी मेन मेन चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए। तो लास्ट में आपको बताऊंगा पासिंग मार्क्स क्या रहेंगे पेपर के, नेगेटिव मार्किंग होगी तो कितने मार्क्स की होगी, परमानेंट बेसिस पर आपकी सिलेक्शन होगी या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपकी सिलेक्शन होगी इन डीएवी स्कूल्स। और आपको कैसे पता लगेगा जब आप पास कर लेंगे टेस्ट कि आपने कहाँ पर जॉब करनी है, तो उसके अकॉर्डिंग भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको जॉब कहाँ मिलेगी, कौन से डीएवी स्कूल में मिलेगी आफ्टर, uh, सीबीटी। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले about DAV CMC process regarding CBT जो नया इन्होंने प्रोसेस स्टार्ट किया है। तो देखिए, अगर मैं बात करूं सीबीटी की, ये आपका टोटल रहेगा पेपर वन जिसको हम पार्ट ए भी बोल सकते हैं, पेपर टू जिसको हम पार्ट बी बोल सकते हैं, ये एक ही आपका पेपर होगा। तो पार्ट ए आपका रहेगा थर्टी मिनट्स का, जिसमें आपके, अ, यहाँ पर सॉरी, अ, यहाँ पर मैंने कुछ राइटिंग मिस्टेक कर दी है, तो यहाँ पर ये आपका रहेगा फोर्टी मिनट्स का और ये रहेगा आपका एटी मिनट्स का। इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, इसमें थोड़ा ठीक कर लेना because, uh, during writing I think ये रॉन्गली मिस्टेक हो गई है, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। तो आपका जो पार्ट ए रहेगा इसमें थर्टी एम सी क्यूज़ आएंगे, जनरल इंग्लिश जिसमें रहेगा आपका, उसके बाद इसमें आपका रहेगा, अ, एप्टीट्यूड वगैरह, टीचिंग एप्टीट्यूड, चाइल्ड साइकोलॉजी रहेगी, क्लासरूम को कैसे आप मैनेज करेंगे वो पूरा प्रोसेस रहेगा, जिसमें आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी हो सकते हैं, ये पार्ट ए में आएगा, इंक्लूडिंग सबसे इंपॉर्टेंट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी और नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, इसको ज़रूर प्रिपेयर करिएगा, स्पेशली जो लेटेस्ट है। और उसके बाद जीके के कुछ क्वेश्चंस आते हैं, तो ये इनमें से ये नहीं कि सारा पेपर इंग्लिश में से ही आएगा, मिक्सअप होगा, दो तीन क्वेश्चन जीके के होंगे, दो तीन टीचिंग एप्टीट्यूड होंगे। और इंग्लिश की बात करें तो जो इंग्लिश रहेगा इसमें आपका जर्नल, उसमें नाउन प्रोनाउन जो होते हैं, सिनोनियम सिंटोनियम्स हो गए, सेंटेंस करेक्शन होगी, लिटिल बिट कोई कॉम्प्रिहेंशन का पैसेज भी आ सकता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, मतलब बेसिक सा एग्जाम होगा। बट आप यही प्रेफर करिए कि आपने हार्डली वर्क करना है, प्रेपरेशन करनी है, इसको ईजिली मत लेना, बिकॉज अगर डीएवी ने ये सीबीटी स्टार्ट प्रोसेस किया तो कुछ सोच समझ के ही किया है। और एक बार आपकी सीबीटी क्वालिफाई करने के बाद आपका सिलेक्शन डीएवी में हो गया तो मेरे अकॉर्डिंग आपके परमानेंट होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट हैं। कैसे रहेगा वे मैं आपको बाद में बताऊंगा। So paper A part A में रहेगा आपके थर्टी एम सी क्यू जिसकी ड्यूरेशन रहेगी फोर्टी मिनट। पेपर टू रहेगा आपका, पार्ट बी रहेगा आपका फिफ्टी एम सी क्यूज़ के साथ एटी मिनट्स का। टोटल ड्यूरेशन आपकी रहेगी टू आवर्स की और आपके टोटल क्वेश्चंस होंगे एटी, दोनों के मिलाकर थर्टी प्लस फिफ्टी एटी, और यहाँ पर ड्यूरेशन आपकी रहेगी फोर्टी प्लस एटी यानी कि वन ट्वेंटी मिनट्स, तो टू आवर्स। यहाँ ड्यूरेशन फिर से बोल रहा हूँ, मैंने टाइपिंग मिस्टेक कर दी थी, उसको देख लेना। फोर्टी मिनट्स का ये रहेगा और आपका एटी मिनट्स का ये रहेगा।
ऐसी और अपडेट्स के लिए ज़रूर हमारा Telegram जो ज्वाइन करिएगा। उसके बाद सिलेबस, सबसे इंपॉर्टेंट सिलेबस में बहुत ज़्यादा बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है because official syllabus कोई आउट नहीं किया गया। ये जो मैंने सिलेबस आपके सामने अपीयर कर रहा हूँ, जिन्होंने पहले 2023 में सीबीटी हुआ था, ऑल ओवर इंडिया में तो अब स्टार्ट हुआ था, हुआ है, लेकिन इससे पहले आपका वेस्ट बंगाल, झारखंड, भुवनेश्वर, मध्य प्रदेश, इस साइड ये पहले से सीबीटी हो रहा था। बट इस बार जो सीबीटी है डीएवी ने, डीएवी सीएमसी ने ऑल ओवर इंडिया में कंपलसरी कर दिया है। आफ्टर क्वालिफाइंग जो आपका सीबीटी रहेगा, देन आगे आप कंटिन्यू कर सकेंगे। तो प्री प्राइमरी और नर्सरी की बात करूँ, इसमें आपका अप टू क्लास फिफ्थ तक प्रिपेयर करिए आप, जो भी प्री प्राइमरी के नर्सरी के टीचर्स हैं, जिसमें आपका क्लासरूम मैनेजमेंट रहेगा, बिकॉज इसमें सिलेबस आपको कुछ नहीं है, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना होगा। इंग्लिश रहेगा इसमें, आपका मैथ्स रहेगा, ईवीएस, ये मेन सी चीज़ें हैं जिसमें आपका ये भी हो सकता है जिसमें आप बच्चे का बेस कैसे क्रिएट करेंगे। छोटा बच्चा अगर आप क्लास में आ रहा है तो उसको आप कैसे अटैक करेंगे, आपकी कैसे बातों में वो इंटरेस्ट लेगा, ये सारा कुछ, जिसमें आपका ये भी चाइल्ड साइकोलॉजी होगी, टीचिंग एप्टीट्यूड होगा, क्लासरूम मैनेजमेंट हो गया, उसके बाद आपकी ग्रामर हो गई, करंट अफेयर्स वगैरह भी इसमें आ सकते हैं। और ये जो रहेगा इस बार थोड़ा इतना टफ नहीं होगा पिछली बार होता है, बिकॉज जो पिछली बार हुआ था सीबीटी वो स्टेट पहले ले रहा था, जैसे मैं बात करूं वेस्ट बंगाल साइड वो स्टेट्स ले रहे थे, लेकिन इस बार ये सारा कुछ जो है कंडक्ट डीएवी सीएमसी कर रही है, तो सारा कुछ दिल्ली से हो रहा है, तो थोड़ा सा उससे पैटर्न ईजी होगा, बिल्कुल ईजी भी नहीं होगा, मतलब उससे लेवल थोड़ा सा डाउन होगा। तो नेक्स्ट पीआरटी के लिए बहुत से डाउट्स आ रहे हैं कि सर पीआरटी का सिलेबस क्या रहेगा। पीआरटी का वैसे हम सिलेबस बात करें तो फर्स्ट टू आपका होता है सिक्स क्लास तक, लेकिन मैं आपको यही प्रेफर करूंगा आप थर्ड टू टेंथ या फर्स्ट टू टेंथ तक बुक्स फॉलो करिए। बुक्स कौन सी फॉलो करनी है, एनसीईआरटी की। डीएवी की अगर आपको बुक्स चाहिए उसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, उसके लिए वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ डिटेल्स दूंगा, आप मुझसे कैसे कॉन्टैक्ट करेंगे। उसमें मैं आपकी जितनी भी डीएवी की बुक्स है फ्री ऑफ कॉस्ट आप वहां से डाउनलोड करके अपनी प्रेपरेशन कर सकते हैं, और वो बुक्स आपकी डिफरेंट सब्जेक्ट्स की रहेंगी इंक्लूडिंग संस्कृत। टीजीटी की बात करें, टीजीटी में भी आप सेम ही फॉलो करें एनसीईआरटी बुक्स थर्ड टू टेंथ की। पीजीटी के लिए बहुत से डाउट्स हैं बच्चों को। पीजीटी में देखिए आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आते हैं, जिसमें आपका सिलेबस रहेगा प्लस वन प्लस टू और जो आप ऑनर्स स्टडी किया जिसमें ग्रेजुएशन लेवल तक तो आ ही जाएगा, तो इसमें आपका पेपर थोड़ा सा टफ रहेगा, तो इसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करिए। मिनिस्ट्रियल पोस्ट, इसमें बहुत ज़्यादा बच्चों को डाउट्स है बिकॉज मिनिस्ट्रियल पोस्ट में बहुत सारी पोस्ट आ जाती हैं, जैसे एलडीसी, यूडीसी, अकाउंट्स हो गया, उसके बाद एडमिन डिपार्टमेंट के हो गए, और भी एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा पोस्ट हैं जो इसमें आ रही हैं। अकॉर्डिंग टू पोस्ट आपका सिलेबस होगा। इसके लिए आप मुझे मैसेज करना, कहाँ पर मैसेज करना है वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, इसका सिलेबस मैं आपको वहाँ पर ही शो करूँगा। नेक्स्ट, ऐसी अपडेट्स के लिए ज़रूर Telegram ग्रुप ज्वाइन करिएगा।
इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, you can also share with your friends. Next, जब आप ये सीबीटी क्वालिफाई कर लेंगे तो आपको जॉब कैसे मिलेगी, कौन से स्कूल में मिलेगी। देखिए, जब आपने सीबीटी क्वालिफाई कर लिया, यहाँ पर एक मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ जो मैंने ऊपर आपको बताई थी, दिस वन, पासिंग मार्क्स क्या होंगे। पासिंग मार्क्स कोई नहीं है आपके, जस्ट आपने क्वालिफाई करना। ये नहीं कि 80 का पेपर है, आपने उसमें से जो जैसे बच्चों का स्कूल में पेपर होता है 27 वाला पास होता है, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें पासिंग मार्क्स से कोई नहीं बताया DAV CMC ने कि पासिंग मार्क्स कितने रहेंगे, बट आप यही प्रेफर करिए कि आप इसमें अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकें। पीईसी की फुल फॉर्म है प्रोविजनल एलिजिबिलिटी कार्ड। जैसे आर्मी स्कूल एपीएस के एग्जाम्स होते हैं उसमें आपको स्कोर कार्ड मिलता है, इन्होंने उस स्कोर कार्ड को नाम दे दिया प्रोविजनल एलिजिबिलिटी कार्ड। ये एंट्री पास रहेगा अगर आपने डीएवी में जॉब करनी है, जिसकी वैलिडिटी रहेगी 1 ईयर। अगर आपकी एक बार ज्वाइनिंग होगी डीएवी में तो आपको 3 इयर्स तक डीएवी में नेक्स्ट जो सीबीटी रहेगा उसको क्वालिफाई करने की ज़रूरत नहीं है, तो आपकी वैलिडिटी 3 इयर्स तक रहेगी अगर आपने एक बार सीबीटी क्वालिफाई कर लिया। यही तो थे कुछ इंपॉर्टेंट डाउट्स जो मैंने आपके साथ क्लियर किए, लेकिन काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस है रिगार्डिंग कंप्यूटर टीचर्स, बिकॉज आपको पता है कंप्यूटर टीचर्स के लिए बीएड कंपलसरी नहीं होती, लेकिन अकॉर्डिंग टू सर्कुलर 2019 निकला था जिसमें BEd for computer science teachers, बेशक वो पीआरटी है, बेशक वो टीजीटी है, बेशक वो पीजीटी है, हर एक के लिए बीएड कंपलसरी है। अगर आपकी बीएड इस बार नहीं है, अगर आपने फॉर्म फिल भी कर दिया, जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो आपको अकॉर्डिंग टू अपेक्स सर्टिफिकेट आपको आपके कंटिन्यू नहीं करने देंगे। वो अलग बात है कि आपने परमिशन वगैरह ले रखी है या अपने जो भी हायर अथॉरिटीज़ है उनसे बात कर रखी है, वो अलग चीज़ है, वो उन पर डिपेंड करता है। और वैसे ही अगर हम बात करें सी टेट एस टेट का कोई कम्बिनेशन नहीं बनता है कंप्यूटर वालों का, बाकी डिपेंड करता है बीएड में आपने कौन से सब्जेक्ट लिए हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपका C TET S TET state का टेट होगा पास। और ये दोनों कंडीशंस मीट करने के बाद ही आप टीएमयू परमानेंट हो सकते हैं, specially for computer teachers. And ये आपकी क्वालिफिकेशन परसुइंग में नहीं कंप्लीटेड में होनी चाहिए, तब आप परमानेंट हो सकते हैं डीवी में। और ये जो इस बार सी आपका सीबीटी हो रहा है, computer based test for DAV SELECTION PROCESS में, तो 3 इयर्स में आपके परमानेंट होने के चांसेस 80% है। ये मैं आपको बता दूं, 80% चांसेस है, 100% नहीं बोल रहा, बिकॉज न्यू रूल है, अभी पता नहीं आगे क्या होगा, तो इसके बारे में मैं आगे आपसे आ, बात करूंगा जब नया कोई रूल आएगा, तो उसके लिए ज़रूर हमें ज्वाइन करना, चैनल के साथ भी जुड़े रहना। ये थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें और ऐसी अपडेट्स के लिए ज़रूर हमें ज्वाइन करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाउ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं अब आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, पेपर में इस बार कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, Second thing, third thing, first thing तो हमारी होगी पासिंग मार्क्स आउट नहीं हुए, सेकंड नेगेटिव मार्किंग नहीं है, थर्ड आपकी ये जो सिलेक्शन होगी परमानेंट बेसिस पर नहीं होगी, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होगी। डिपेंडिंग अपॉन योर वर्क आपके चांसेस हो सकते हैं, हो सकते हैं, मैं क्लियर नहीं बोल रहा कि आपकी सिलेक्शन होगी होगी परमानेंट बाद में, ये डिपेंड करता है हायर अथॉरिटीज़ पर क्या नेक्स्ट रूल आएंगे डीएवी के, बिकॉज अभी ये जस्ट एक, एक, अ, सर्वे कर रहे हैं कि क्या होगा आगे, हम ये ऑल ओवर इंडिया में कर रहे हैं। ये अभी नेक्स्ट जो भी ऐसी अपडेट्स आएंगी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, बिकॉज ऐसा ऑफिशियल कोई नहीं आया कि हम आपको परमानेंट करेंगे। जो भी इन्होंने सीबीटी निकाला है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है। सैलरी वगैरह की बात करें, एरिया टू एरिया वेरी करती है। और पेपर में काफ़ी ज़्यादा बच्चों की क्यूरीज आ रही हैं कि सर पेपर बाइलिंगुअल होगा या एक लैंग्वेज में होगा। देखिए वैसे तो पेपर बाइलिंगुअल होना चाहिए, बाई लैंग्वेज में हिंदी और जो भी आपकी इंग्लिश लैंग्वेज है, बट ये फिफ्टी फिफ्टी है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, बिकॉज इन्होंने कुछ क्लैरिटी नहीं दी कि ये होगा या नहीं होगा उसके अकॉर्डिंग। तो ये ऑल ओवर मैंने सारे आपके डाउट्स क्लियर कर दिए हैं। तो फिलहाल फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट, आपका सारा प्रोसेस हो गया, सीबीटी क्वालिफाई कर लिया, लेकिन जहां आप जॉब कर रहे हैं वहां तो आपकी जब रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट निकलेगी तब आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो सीबीटी कंप्लीट होने के बाद आपको रिलीव किया जाएगा, जो भी इनका प्रोसेस होता है स्कूल्स का। रिलीव होने के बाद आपका डिफरेंट स्कूल्स, डिफरेंट क्या all over DAV schools interview conduct करेंगे, एडवर्टाइजमेंट प्रॉपर निकलेगी। उस ऐड के अकॉर्डिंग जो मेरी प्रीवियस ईयर जिन्होंने सीबीटी दिया था उनसे बात हुई, उनका कहना था कि दोबारा भी इन्होंने हमसे फ़ीस ली थी, उसके अकॉर्डिंग जब हमारा ये नेक्स्ट फेज़ आया था सीबीटी क्वालिफाई करने के बाद, उसके बाद हमारा इंटरव्यू हुआ था। लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं है। जब आप सीबीटी क्वालिफाई कर लेंगे, पैक मिल जाएगा, डिफरेंट स्कूल्स अपनी रिक्रूटमेंट ऐड निकालेंगे, जो भी पोस्ट रहेगी उस स्कूल में और जो भी आपने टेस्ट क्वालिफाई किया है, पीआरटी में किया है, टीजीटी पीजीटी में किया, मिनिस्ट्रियल पोस्ट के लिए किया है, एनटीटी के लिए किया है, प्री प्राइमरी पोस्ट के लिए किया है, उस स्कूल में अगर वो पोस्ट है देन वहाँ पर अप्लाई कर सकता है, अगर पोस्ट नहीं है देन वहाँ पर आप अप्लाई नहीं कर सकते। सो ये मेरे अकॉर्डिंग जितने भी आपके डाउट्स है ए टू जेड मैंने इस वीडियो में क्लियर करने के पूरे एफर्ट्स किए हैं। सो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। ये इन्फॉर्मेशन मैंने गेन की है, यहाँ पर कलेक्ट किया, इसको बहुत ज़्यादा टाइम लगा है। सो आई रिक्वेस्ट यू कि ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नीडी फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। अगर आपको ये जो मैंने पूरा यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर ये क्रिएट किया है सीबीटी का, यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक मैंने आपको बता दी थी, तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, ये सारी प्रोसेस मैं उसमें डाल दूंगा। और ऐसी अपडेट्स के लिए ज़रूर हमें ज्वाइन करिएगा फ्यूचर के लिए, जो भी अपडेट्स आएंगी वो अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट करते रहेंगे। So all the very best for your CBT जो आपका सेकेंड ऑफ मार्च से स्टार्ट होने जा रहा है। Do your best, be positive, और कोई भी प्रॉब्लम आती है you can comment in the comment section. जब भी आपका सीबीटी होगा, टेलीग्राम जो हमारा ग्रुप है उसमें मैं आपके एक्सपीरियंसेस ज़रूर शेयर करूंगा, बिकॉज जिनका तो, अ, सेकेंड ऑफ मार्च को एग्ज़ाम हो गया वो तो ठीक है, लेकिन जिनका नेक्स्ट एग्ज़ाम आएगा उनको काफ़ी ज़्यादा इजी होगा और एक आइडिया हो जाएगा कि एग्ज़ाम कैसा था, बाइलिंगुअल था, जो उनका पैटर्न था, मॉडर्न, मॉडरेट था, इंटरमीडिएट था या डिफ़िकल्ट था। ये सारा कुछ आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में अपडेट करता रहूँगा। सो टाइम ना ज़्यादा वेस्ट करते हुए हम वीडियो को यहीं एंड करते हैं। वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, चैनल के साथ जुड़े रहिएगा फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए। So thank you friends for watching this video and for your valuable time.